हेलो फ्रेंड्स तो आप लोग कैसे हो? उम्मीद करती हूँ अच्छे से होंगे। तो दोस्तों, आज मैं पाँच ब्रेड की ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे आप कभी भी बना के, कहीं भी बना के एंजॉय कर सकते हैं। फुल फैमिली, फुल दोस्तों के साथ घर पर भी इंजॉय कर सकते हैं, लंच बॉक्स में भी ले जा सकते हैं और सफ़र में अगर जाना है तो सफ़र में भी इन पाँचों रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो। सिंपल इंग्रेडिएंट के साथ बहुत ही स्वादिष्ट, हेल्दी, स्वादिष्ट होने के साथ ही ये पाँचों रेसिपी हेल्दी भी है। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं पाँचों रेसिपी कैसे बनती है। अच्छा लगेगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। फेसबुक पे आप मुझे देख रहे हैं तो फेसबुक पे भी मेरे पेज को फॉलो कर लीजिएगा ताकि ऐसी अच्छी और हेल्दी रेसिपी आप लोग के साथ शेयर कर सकूँ। तो पहली रेसिपी के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो चना दाल मैंने लिया है जो काफ़ी प्रोटीन युक्त होता है, बहुत ही हेल्दी होती है चना दाल। तो इनको रात भर भिगोने के लिए छोड़ दिया था, अच्छे से वॉश करके एक कटोरी चना दाल था तो उनको मिक्सी के जार में दे दिया है। अब यहाँ पे मैं लहसुन की कलियाँ छः से सात है, चार हरी मिर्ची और अदरक का टुकड़ा है एक इंच। इन सब, इन सारी चीज़ों को चने के दाल के साथ हम इन्हें ग्राइंड कर लेंगे। पानी ज़्यादा नहीं दिया है अभी मैंने, दो से तीन ही चम्मच देना है क्योंकि ये जो पेस्ट है इनको ज़्यादा हमें गीला नहीं करना है दोस्तों। ये देखिए ग्राइंड कर लिया है मैंने इस पेस्ट को और देख सकते हैं इनको बहुत ही बारीक मैंने पेस्ट किया है। और ये जो रेसिपी है दोस्तों, सुबह में आप इसे बनाइए और पौष्टिक गुण पाइए, बहुत ही हेल्दी है, बच्चे से बड़ों को भी बहुत पसंद आएगी और जो हमारे बुज़ुर्ग हैं उन्हें भी बहुत ही अच्छा लगेगा ये। मात्र एक पीस खाओगे ना आपको काफ़ी सारे न्यूट्रिशन मिलेंगे, विटामिन्स, मिनरल्स, कैल्शियम, प्रोटीन जो भी है, आयरन वगैरह सब एक ही पीस में मिलने वाला है। तो घर में जो अभी मुझे बेसिकली जो सब्जी थी वही मैंने बारीक बारीक चॉप्ड करके डाला है। गाजर है, गाजर भी काफ़ी हेल्दी होती है आँखों के लिए, विटामिन ए भरपूर मात्रा में होता है। टमाटर है, टमाटर का सीड्स मैंने निकाल लिया है, इसको भी बारीक मैंने चॉप्ड कर लिया है। अनियन भी लिया है, यहाँ पे कैप्सिकम भी मैंने बारीक काट के लिया है। आप जो है सब्जी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो या फिर जो आपको पसंद है वो भी आप ऐड कर सकते हो या इसमें जो पसंद नहीं है उसको आप स्किप कर सकते हो दोस्तों। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है ये। अब हम इसमें टेस्ट फ्लेवर और इनहेल्स कर देगा तो यहाँ पे मैंने कोरिएंडर लीव डाल दिया है दोस्तों। अब यहाँ पे थोड़े से हल्के फुल्के मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे वन फोर्थ करीब मैं ब्लैक पेपर, दरदरा ब्लैक पेपर का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, वो डाल दी हूँ। अब यहाँ पे भुना हुआ जीरा एक चम्मच में डाल रही हूँ दोस्तों।
तो कुछ ख़ास मसाले इसमें नहीं पड़ते हैं, यही हल्के फुल्के मसाले के साथ ही ये रेसिपी बहुत ही हेल्दी और चटपटी बनती है, स्वादिष्ट बनती है। यहाँ पे चिली फ्लेक्स में डाल रही हूँ, कुटे हुए जिसे चिली फ्लेक्स बोलते हैं। अब यहाँ पे टेस्ट अकॉर्डिंग आप नमक ऐड कर लीजिएगा, जैसा आपको पसंद है दोस्तों। टेस्ट फ्लेवर इसका तो अमेजिंग है ही, बनाने का तरीका भी बहुत सिंपल है दोस्तों। खुशबू भी बहुत अच्छी है इसकी। बच्चे लंच बॉक्स में अगर आप दोगे ना तो पूरा फिनिश करके आएँगे। और सब्ज़ी वगैरह अगर आपके घर में कोई नहीं खाता है तो ये बेस्ट पाँचों की पाँचों रेसिपी परफेक्ट है हरी हरी सब्ज़ी अपने पूरे परिवार को खिलाने के लिए। तो और यहाँ पे टेस्ट इनहेल्स करने के लिए थोड़ा सा मैंने इसमें आ, लेमन का रस ऐड कर दिया। आप चाहो तो चाट मसाला या आमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते थे। और हरी मिर्ची मैंने ग्राइंड करते समय दी थी, इसीलिए चॉप्ड करके नहीं दिया है। आप चाहो तो अभी भी इस स्टेज पे चॉप्ड करके दे सकते हो। सारी सामग्री को अच्छे से मैंने मिला लिया है। थोड़ी सी बैटर जो है मेरी काफ़ी मोटी लग रही थी तो इसमें दो से तीन चम्मच अगेन मैंने पानी दे दिया है और इन सारी चीज़ों को हमने मिला लिया है। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो वीडियो में, मैं नज़दीक से दिखा रही हूँ। ऐसी ही रखनी है, इसको ज़्यादा आप गीला मत कीजिएगा। देखिए, बिल्कुल ऐसी ही कंसिस्टेंसी रखिएगा। और बहुत ही न्यू रेसिपी है, हेल्दी रेसिपी है, अमेजिंग रेसिपी है। जब कभी मुझे कुछ बनाने का मन नहीं करता है सुबह में और फटाफट से बनाना हो पाँच मिनट में तो सारी सब्ज़ियाँ मैं रातों को ही काट के एयर कंटेनर डब्बे में रख देती हूँ और सुबह जल्दी से ये फटाफट से बना लेती हूँ, पाँच मिनट में बन जाता है। तो पैन मैंने ले लिया था, उसमें दो ही बूंद मैंने तेल डाल दिया और एक करोच करीब, एक करछुल करीब मैंने इसमें बैटर डाल दिया, वो जो हमने पेस्ट बनाया था। और यहाँ पे ब्रेड है। आ, क्या होता है कि ब्रेड सबके घर में हम लाते तो बहुत बड़ा पैकेट है तो कुछ पीसेस बच जाते हैं। तो आप ये पाँचों रेसिपी लेफ़्ट ओवर ब्रेड के साथ ये पाँचों रेसिपी बना के ट्राई कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया और अमेजिंग बनेगी। और ऊपर से भी हमने वो बैटर डाल दिया था, पूरा कवर कर देना है बैटर से ब्रेड को। और देखिए वीडियो में मैं दिखा दे रही हूँ कि इसका शेप कितना बढ़िया आया है। बढ़िया से हमने इसको बैटर से ऊपर से नीचे से कवर कर दिया है दोस्तों। तो एक बार आप इन सारी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा प्यारे दोस्तों। एक तो बनाने में बहुत ही सुपर सुपर इजी है और ख़ास बात दोस्तों की सारी रेसिपी में सिर्फ़ दो बूंद ऑयल का ही इस्तेमाल होता है और मैंने इसको टर्न आउट कर लिया है। ऊपर का टेक्सचर मैं आपको वीडियो में दिखा दे रही हूँ कि इसका कलर आप देख सकते हो कितना टेम्पटिंग लग रहा है। तो और हरी भरी सब्जियों के साथ है, दाल के साथ है, ब्रेड के साथ है और जो मसाले हैं उनका भी जो स्वाद है बहुत अमेजिंग है। तो टेस्ट फ्लेवर आप सोच सकते हो दोस्तों कि कितना अमेजिंग होगा, बहुत ही बढ़िया है। और ये देख सकते हैं दोस्तों, दोनों तरफ़ से बढ़िया से ये सिका गया है। ये देखिए, मैं नज़दीक से आपको वीडियो में दिखा दे रही हूँ, कैमरा घुमा घुमा के इसका कलर, टेक्सचर सब कुछ टेम्पटिंग है, अमेजिंग है स्वाद। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है, मेरे घर में पूरे परिवार को बहुत पसंद आती है। खासकर जो मेरी ग्रैनी है और जो मेरे बच्चे हैं वो डिमांड करते हैं, क्योंकि ये ऊपर से इतना बढ़िया क्रिस्पी करारे और अंदर से भी इतना बढ़िया टेस्ट देने वाला लगता है कि बच्चे बार बार इसी रेसिपी की डिमांड करते हैं। इनफैक्ट जो भी पाँचों रेसिपी मैं बना रही हूँ मेरे बच्चों को बहुत पसंद पड़ती है दोस्तों। और मुझे भी उम्मीद है कि जब आप ये रेसिपी बना के अपने बच्चों को और बड़ों को भी दोगे और बुज़ुर्गों को भी, तो वो आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। और वीडियो में मैं घुमा घुमा के ये पहली रेसिपी का टेक्सचर, कलर जो भी है सब मैं घुमा घुमा के आपको दिखा दे रही हूँ कि कितना बढ़िया है ये दोस्तों। तो मेरे कहने पे एक बार आप पाँचों रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि ज़्यादा खर्चा भी नहीं है और कुछ भी सामान बाहर से आपको ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। घर के बेसिक सामानों से ही बन जाते हैं। ये सारी सामग्री हमारे घर में ईज़िली अवेलेबल रहते हैं दोस्तों। मुझे तो बहुत पसंद पड़ता है और बनाने में भी बहुत मज़ा आता है, क्योंकि ज़्यादा मेहनत नहीं लगता है। ये देखिए दोस्तों, इसको आप हेल्दी रेसिपी ज़रूर बोल सकते हो, क्योंकि इसमें हमने दाल का भी इस्तेमाल किया है और हरी भरी सब्जियों का, और दो बूंद तेल में बना है और सिंपल इंग्रेडिएंट के साथ ये बना है दोस्तों। तो आपको बहुत ही पसंद आने वाला ये रेसिपी है, एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों। बाहर सफ़र में जब आप जाते हो तो फूड पैकेट और बाहर के फूड परचेस करके खाते हो, तो इसे भी आप सिंपल बना के सफ़र में ले जा सकते हो और इंजॉय कर सकते हो दोस्तों, क्योंकि इसका टेस्ट फ्लेवर बहुत ही अमेजिंग है। जब आप इसे सफ़र के दौरान ले जाओगे और उसके बाद आप इसको इंजॉय करोगे तो आपके बगल में जो रहेंगे वो भी बहुत खुश हो जाएँगे इनकी खुशबू से। और इसका टेक्सचर आप देख सकते हो कि कितना अमेजिंग है, कितना बढ़िया है। मैंने एक पीस कट करके भी दिखा दिया है। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। चलिए नेक्स्ट रेसिपी को देख लेते हैं कैसे बनती है। यहाँ पे एवोकाडो मैंने ले लिया है दोस्तों। एवोकाडो थोड़ी सी कॉस्टली है, लेकिन ये बहुत ही हेल्दी होती है। डायबिटिक पेशेंट भी इस रेसिपी का आनंद ले सकते हैं। और एवोकाडो को बहुत ईजिली बीच से मैंने कट कर दिया है, काटने में कोई भी परेशानी नहीं होगी।
फुल ऑफ़ न्यूट्रिशन जो होता है एवोकाडो में मिलेगा आपको, काफ़ी सारे हेल्दी न्यूट्रिशन है इसमें। तो एवोकाडो को ज़रूर अपने डाइट में शामिल करना चाहिए। इनफैक्ट वीक में दो दिन ज़रूर आप इसे आप अपने डाइट में शामिल कर सकते हो, बच्चों को भी दे सकते हो। मेरे बच्चों को भी ये बहुत पसंद पड़ती है। तो दो एवोकाडो से मैं ये रेसिपी बना रही हूँ। चाकू की सहायता से इसको कट कर लिया था और बीच में जो इसके सीड्स थे उनको भी मैंने निकाल दिया है। अब ये ईज़िली स्पोक की सहायता से मैसी हो जाते हैं, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है मैश करने में। ये देखिए बढ़िया से ये मैसी हो गए हैं, वीडियो में आप देख सकते हो। और इसको हम और थोड़ा सा हेल्दी कर देते हैं। इसमें अनियन काट के मैंने दे दे दिया है दोस्तों। यहाँ पे हमने टमाटो डाल दिया है। हरी मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो, लेकिन हरी मिर्ची भी हेल्थ के लिए बहुत ही लाभकारी होती है, हमारे ब्लड सर्कुलेशन को ठीक ठाक करती है। आ, साथ ही साथ हमारे शरीर में खून के थक्के को नहीं बनने देता है। तो एक से दो हरी मिर्ची रेगुलर आप अपने डाइट में खा सकते हो। अब यहाँ पे हमने थोड़ा सा सेसमी सीड था घर में, तो मैंने इसको इसमें ऐड कर दिया है। इसी तरह से मैं ये रेसिपी अपने घर में बनाती हूँ और जो मेरे हस्बैंड है ये रेसिपी को बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। थोड़ा सा चिली फ्लेक्स दे दिया था, थोड़ा सा कोरिएंडर लीफ दे दिया था, हल्का फुल्का इसमें मसाला पड़ेगा, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा, थोड़ा सा ब्लैक पेपर और इसमें मैंने थोड़ा टेस्ट इनहेल्स करने के लिए एक चम्मच करीब चाट मसाला जो होता है वो ऐड कर दिया है। अब यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक ऐड कर देंगे। आप चाहो तो इसमें आमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। थोड़ा सा हम इसमें लेमन का रस भी ऐड करेंगे। और देखिए सिंपल इंग्रेडिएंट के साथ, और इसको आप सुबह सुबह हेल्दी मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में ले सकते हो, लंच में भी ले जा सकते हो, बच्चों को भी दे सकते हो। काफ़ी हेल्दी है, सिंपल इंग्रेडिएंट के साथ स्वादिष्ट पौष्टिक गुणों से भरपूर आपका ये हेल्दी ब्रेकफास्ट है, मॉर्निंग ब्रेकफास्ट। तो इसको आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये जो फ्लेवर हमने इसमें सिंपल फ्लेवर ऐड किए हैं और नज़दीक में से वीडियो में दिखा दे रही हूँ कि इसका टेक्सचर कितना बढ़िया लग रहा है। और ये काफ़ी फ्लेवरफुल जो इसका स्टफिंग है अंदर का, जब हम इसे स्टफ़ करेंगे अपने टोस्ट पे तो बहुत ही बहुत ही अमेजिंग लगने वाला है ये रेसिपी। एक बार इस ट्रिक से आप इस सेकेंड रेसिपी को भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पे मैंने बटर ले लिया है, कम से कम तीस ग्राम के आसपास मैंने यहाँ पे बटर ले लिया है। यहाँ पे लहसुन, एक लहसुन का पूरा जो कली होता है ले लिया है छील के, और इनको कद्दूकस की सहायता से आप देख सकते हैं वीडियो में सारे लहसुन को मैंने ग्रेट कर लिया है दोस्तों। बटर में पहले लहसुन को ग्रेट कर लीजिएगा और उसके बाद इनको अच्छे से मिला लीजिएगा दोस्तों स्पून की सहायता से।
तो कुछ थोड़ा सा लहसुन ग्रेट करते समय नीचे गिर गया था चॉपिंग बोर्ड पे तो वो भी मैं उठा के इसमें <laughs> दे दे रही हूँ दोस्तों। वेस्ट क्यों करना है? अब ये देखिए इनको अच्छे से हमने हाँ, मिला लिया लहसुन जो और बटर का पेस्ट था और इनको जो है ब्रेड के दोनों साइड हमने लगा लिया है और इनको पैन में बढ़िया से अलट पलट करके इसको क्रिस्पी क्रंची करके हम टोस्ट कर लेंगे। ये देखिए इसको हमने टोस्ट कर लिया है, इनका कलर देखिए आप। तो जितना अभी मुझे बनाना है फुल फैमिली के लिए तो मैंने उतना पीसेस ब्रेड को टोस्ट कर लिया है लगा के। और ये ऐसे भी आप खा सकते हो, वैसे भी ब्रेड को जो मैंने टोस्ट किया है ना, वैसे भी हेल्दी होगा, वैसे भी खा सकते हो। लेकिन यहाँ पे एवोकाडो सैंडविच बना रही हूँ। तो देखिए, बस सिंपल है, कुछ ज़्यादा तामझाम नहीं था और इसका टेस्ट फ्लेवर बहुत ही अमेजिंग है। ये देख सकते हैं, मैं वीडियो में भी दिखा दे रही हूँ और बनाना कितना सरल सुविधाजनक है, पाँच मिनट में बन जाता है। और एक पीस मैंने कट कर दिया है। अंदर का टेक्सचर देखिए, ऊपर का कलर देखिए, बहुत टेम्पटिंग और अमेजिंग है। तो चलिए नेक्स्ट रेसिपी की ओर चलते हैं। I hope आपको दूसरी रेसिपी भी बहुत अच्छी लगी होगी, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा एक बार। बच्चे से बड़े मांग मांग के खाएंगे और बड़े तो दीवाने हो जाएंगे ये पांचों ब्रेड की रेसिपी देख के। तो तीसरी रेसिपी के लिए यहाँ पे कुछ ब्रेड बचे हुए थे तो उनका इस्तेमाल कर रही हूँ मैं इस रेसिपी के लिए। ब्रेड का जो मैंने यहाँ पे छः से सात पीस ब्रेड के लिए है, साइड का जो कॉर्नर भाग होता है उनको कट कर लिया है, उनको आप वेस्ट मत कीजिएगा। चिली ब्रेड होती है वो भी बना सकते हो ब्रेड का वो जो साइड भाग था उससे, और पकोड़े भी बना सकते हो या ब्रेड क्रम्ब भी। और जो ब्रेड बीच वाला था उनको हमने मिक्सी के जार में अच्छे से ग्राइंड कर लिया, एक बर्तन में निकाल दिया। अब यहाँ पे दो से तीन चम्मच करीब मैंने डेसिकेटेड कोकोनट जो होता है वो डाल दिया है, नारियल का बुरादा इसमें, और इसी बर्तन में दोनों को मिला दिया है। अब यहाँ पे रूम टेम्परेचर वाला जो दूध होता है उससे मैं इसे डो के फॉर्म में रेडी कर रही हूँ दोस्तों। तो एक डो के फॉर्म में हम इसे रेडी कर लेंगे। बढ़िया से ये जो मिक्सचर है इनको आप गूँथिएगा, चिकना कर लीजिएगा। हाथ की जो हथेली होती है ना उससे कम से कम पाँच से छः मिनट ज़रूर इसको स्मूथ कर लीजिएगा दोस्तों। बहुत ही टेस्टी लगेगी ये सिंपल इंग्रेडिएंट के साथ लाजवाब मिठाई। कभी-कभी हमें मीठा खाने का मन होता है और हमें बाहर भी नहीं जाना है और कम सामान में हम खोजते हैं कि कुछ ऐसा बनाए जो हमारी मिठास खाने की क्रेविंग है वो दूर हो जाए। और घर में ये दो सामग्री से आपकी ये मिठाई बनेगी और घर में सबके ये सिंपल सामग्री पड़ी रहती है। तो एक बार सिंपल और जूसी रसीली मिठाई को ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों। यहाँ पे एक कटोरी मैंने चीनी लिया था, एक कटोरी पानी ले लिया है और दो इलायची का मुंह खोल के डाल दिया है। थोड़ा सा मिठाई का कलर अमेजिंग आएगा, थोड़ा देखने में टेम्पटिंग लगेगा। तो यहाँ पे एक चम्मच के करीब मैंने फूड कलर ऐड कर दिया है, केसरिया फूड कलर।
तो कलर बहुत बढ़िया आएगा। इनको ज़्यादा हमें तार वगैरह नहीं बनाना है, बस थोड़ा सा ये जो चाशनी है चिपचिपी हो जाए, हनी जैसी, शहद जैसा हल्कापन सा इसमें चिपचिपापन आ जाए, उतना ही इसे मेल्ट करेंगे। तो जब तक हमारी चीनी है घुलनशील हो रही है, तब तक यहाँ पे जो हमारी मिठाई है, इसको आप कैसे भी गोल राउंड, सिलेंडर राउंड, कैसे भी आप इसे शेप दे सकते हो। यहाँ पे मैंने सिंपल सा ऐसे करके गोल गोल कर दिया है, बीच में थंब लगा के ऐसे पेड़ा जैसे बना दिया है दोस्तों। और सारे मिठाई को हमने रेडी कर लिया है। जब तक हमने मिठाई का शेप रेडी किया है, तब तक ये जो हमारी चिपचिपी वीडियो में आप देख सकते हो हमारी जो शुगर सिरप है वो भी रेडी हो गई। यहाँ पे मैं पैन में कम तेल में ही इनको फ्राई कर रही हूँ। ये आप देख सकते हो वीडियो में बढ़िया से ये फ्राई हो गया है। उलट पुलट करके हमने चारों तरफ इनको बढ़िया से गोल्डन करके फ्राई कर लिए हैं। लो टू मीडियम गैस पे ही इनको बढ़िया से आप फ्राई कीजिएगा दोस्तों। ज़्यादा ऑयल भी नहीं लगते हैं और दो सामग्री से ये मिठाई बन रही है तो किसी भी ओकेजन पे आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हो। जब आपके पास समय कम हो और अचानक मेहमान आ जाए तो आप ये मिठाई की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर सकते हो। मेहमान भी एक बार इस रेसिपी को खाएंगे तो आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे, क्योंकि इसका टेस्ट बहुत ही सुपर है और ख़ास बात दो सामानों से मिलकर बना है, सिर्फ चीनी और ब्रेड से, तो आपको भी पसंद आएंगे दोस्तों। यहाँ पे जो है हमारी चाशनी में सारे के सारे जो हमने पीसेस मिठाई के बना के रखे थे ना, वो सारा का सारा पीस इसमें हम डाल देंगे दोस्तों। ये देखिए यहाँ पे फ्राई करके रखे हैं और एक एक हम इसमें डाल रहे हैं दोस्तों। और आप देख सकते हो कि कितना बढ़िया लग रहा है। और इनको सिर्फ पाँच मिनट के लिए इसमें हम शुगर सिरप में डालेंगे, तब तक सारा जो इसमें नारियल का बुरादा है ना, वो देने से ये बेनिफिट होगा कि इसमें थोड़ा थोड़ा सा जो चाशनी है वो एब्जॉर्ब होगा और अंदर तक पूरा क्या बोलूँ, इतना बढ़िया सिर्फ पाँच ही मिनट रखना है और ये जो हमारी मिठाई है एकदम रेडी हो जाती है। थोड़ा सा ये देखिए कट करके मैंने दिखा दिया है आपको, अंदर का टेक्सचर भी कितना बढ़िया लग रहा है। ये देखिए एकदम अंदर तक जूसी रसीला भरा हुआ है। थोड़ा सा ही मेहनत लगेगा और आपको मार्केट से बेहतरीन मिठाई घर पर खाने के लिए मिलेगा। सारे मिठाई को फेल करने वाला है दोस्तों। ये देख सकते हैं, मैं वीडियो में नज़दीक से दिखा दे रही हूँ और इसका कलर जो टेस्ट है बहुत अमेजिंग है। मेरे घर में दिल खोल के इस मिठाई को बच्चे खाते हैं, बुज़ुर्ग भी बड़े भी। चलिए नेक्स्ट रेसिपी की ओर देख लेते हैं कैसे बनती है। चौथी रेसिपी के लिए आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने दोस्तों पैन ले लिया है। अब हम इसमें घी ऐड करेंगे दोस्तों। तो घी मैंने यहाँ पे तीन चम्मच के करीब ऐड किया था। गाय का घी मैं ले रही हूँ इस रेसिपी के लिए। ये रेसिपी भी मेरे घर में लोग बहुत चाव से खाते हैं और इसका भी टेस्ट फ्लेवर अमेजिंग है दोस्तों। आपको एक ही पीस में चीज़ का स्वाद आएगा। आलू जो लवर है उनको आलू का स्वाद मिलेगा और पनीर के जो लवर है उनको पनीर का स्वाद मिलेगा दोस्तों। तो एक ही पीस में सारे ये मिलने वाले हैं आपको, स्वाद मिलने वाले हैं और एकदम अंदर से क्रीमी क्रीमी स्वाद रहेगा दोस्तों। तो सारे पनीर को हमने फ्राई कर लिए है, गोल्डन फ्राई वीडियो में मैंने दिखा दिया था आपको। तो ऐसा ही गोल्डन फ्राई करके पनीर को निकालना है और क्यूब आकार में मैंने इसको फ्राई किया है पनीर को। यहाँ पे एक पैन ले लिया मतलब सेमी पैन लिया है जिसमें पनीर मैंने फ्राई किया था। दो चम्मच मैंने ऑयल डाल दिया है, सौंफ डाला था पहले एक चम्मच एक चम्मच राई डाला था, थोड़ा सा अदरक डाला था और यहाँ पे थोड़ा सा मैंने हरी मिर्ची बारीक काट के ली है। ये सारे मसाले से टेस्ट फ्लेवर अमेजिंग मतलब बहुत बढ़िया आएगा दोस्तों। और यहाँ पे कड़ी पत्ता है तो आप बारीक काट के दे दीजिएगा, अच्छा लगेगा। और नहीं है तो आप स्किप कर दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, परेशानी नहीं है। सारे मसालों को अच्छे से हमने कड़का लिया है दोस्तों। तो एक बार इस ट्रिक से ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इनफैक्ट पाँचों रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आनंद आएगा बनाने में भी और खाने में भी। यहाँ पे चार से पाँच आलू को मैंने पहले ही बॉईल करके रखा है और इनको हाथों से मैं फोड़ फोड़ के डालते जा रही हूँ। ये भी सिंपल इंग्रेडिएंट के साथ, सिंपल मसाले के साथ टेस्टी रेसिपी बनेगा। तो यहाँ पे टेस्ट अकॉर्डिंग मैंने नमक डाल दिया है, थोड़ा सा मैंने गरम मसाला ऐड कर दिया था वन फोर्थ करीब, और एक चम्मच मैं इसमें रेड चिली पाउडर डाल रही हूँ। अब इन सबको अच्छे से हम मिला लेंगे दोस्तों, बढ़िया से मिला लेंगे। और बस इतना ही मसाला पड़ेगा इसमें, ज़्यादा नहीं पड़ेगा। तो भी इसका जो स्वाद फ्लेवर है बहुत ही अमेजिंग आने वाला है, टेस्टी आने वाला है दोस्तों। और अच्छे से इनको लो टू मीडियम पे हमने बढ़िया से मिला लिया है। और स्टफिंग के बाद या मिलाने के बाद दोस्तों, इस स्टफिंग को मिलाने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा मैंने एक चम्मच करीब चाट मसाला ऐड कर लिया है। थोड़ा सा fresh fresh coriander leaf add कर दिया है। आप चाहो तो आमचूर पाउडर जो होता है वो भी ऐड कर सकते हो, लेकिन मैंने चाट मसाला ऐड किया है। अब ये जो हमारी स्टफिंग है, जो हमने चाट मसाला और कोरिएंडर लीफ दिया था, उनको भी मसाले के साथ अच्छे से हमने मिला लिया है दोस्तों। और देखिए इसकी खुशबू बहुत बढ़िया आ रही है आलू मसाला की।
तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और लंच बॉक्स में भी बच्चों को दीजिएगा दोस्तों। मेरे बच्चों को बहुत पसंद पड़ता है और काफ़ी ये हेल्दी है, प्रोटीन कैल्शियम भी इसमें रहते हैं। आप यहाँ पे दो ब्रेड ले लिए हैं, आप चाहो हरी चटनी भी लगा सकते हो या फिर जो भी आप इच्छा हो वो आप ब्रेड पे स्प्रेड कर सकते हो। एक पे मैंने केचप लगा लिया है और एक पे मैंने मायो लगा लिया है दोस्तों। बहुत ही अमेजिंग फ्लेवर आता है इस ट्रिक से, इस रेसिपी, न्यू रेसिपी है। मैं इस ट्रिक से इस रेसिपी को हर फ्राइडे को बनाती हूँ और बच्चे दिल खोल कर खाते हैं। बच्चे फ्राइडे को इसी का डिमांड करते हैं खाने के लिए, क्योंकि इसका जो एक पीस उन लोग खाते हैं ना, उनका पूरा पेट भर जाता है और काफ़ी हेल्दी है, उनका मन भी खुश हो जाता है। और जो मयो वाले हमारे पीस थे ब्रेड के स्लाइस, उस पर मैंने चीज़ डाल दिया है। आलू का मसाला है, चीज़ के ऊपर हम डाल देंगे, पूरा भर दिया है मैंने, आप देख सकते हो वीडियो में। बहुत ही अच्छा लगता है खाने में ये दोस्तों, और जल्दी बन के रेडी हो जाता है। अब यहाँ पे पनीर का जो फ्राई पीसेस था वो भी मैंने आलू पे डाल दिया है दोस्तों। अब ऊपर से अगेन मैं यहाँ पे मैंने कहा ना कि बहुत क्रीमी क्रीमी टेस्ट आने वाला है और मोस्ट चीज़ी, जो चीज़ी लवर होंगे उनको ये बहुत ही मन भाएगा दोस्तों। तो ऊपर से भी मैंने चीज़ डाल दिया है और केचप वाले ब्रेड के स्लाइस पे भी आलू का मसाला डाल दिया था और वो जो केचप वाला स्लाइस था ब्रेड का, उसके ऊपर मैंने ऊपर से मैंने ये स्लाइसेस डाल दिया है। अब यहाँ आप बटर में भी इसको क्रिस्पी कर सकते हो, लेकिन मैं इसको फ़िलहाल घी में ही बना रही हूँ। और थोड़ा सा घी देने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा सेसमी सीड दे दिया है। सेसमी सीड घर में है तो मैं इस्तेमाल कर ले रही हूँ, आपके पास नहीं होगा तो स्किप कर दीजिएगा। सिंपल घी बटर दे के आप सेक लीजिएगा उलट पुलट करके, लेकिन थोड़ी सी हेल्दी होती है सेसमी सीड्स और किसी न किसी बहाने हेल्दी चीज़ बच्चों को मैं ऐसे ही तिगड़म करके खिलाती रहती हूँ। और ये देखिए सारे पीसेस मैंने रेडी कर लिए हैं और इनका कलर मैं वीडियो में दिखा दे रही हूँ घुमा घुमा के कि कितना बढ़िया है टेक्सचर वगैरह, आप देख सकते हो दोस्तों। तो सैंडविच आपने कई बार खाई होगी, लेकिन एक बार आप इस सैंडविच को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक पीस का आधा आप खाओगे ना तो पूरा पेट जो है आपका यम्मी टम्मी भर जाएगा और स्वाद आपको आधे पीस में ही मिलने वाला है। हेल्दी भी है, क्रीमी भी है, चीज़ी भी है, पनीरी भी है, पोटैटो भी है, तो बहुत ही अच्छा लगने वाला है। एक पीस को मैं आपको कट करके अंदर का टेक्सचर दिखा दे रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, है ना सुपर यम्मी माउथ वाटरिंग दोस्तों। तो एक बार इसको आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चे से बड़े मेरे घर में और बुज़ुर्ग भी जो मेरी ग्रैनी है, उनके मुँह में दांत नहीं है तो ये क्रीमी क्रीमी बहुत पसंद पड़ता है उनको। तो ज़रूर आप इस रेसिपी को भी ट्राई कीजिएगा। चलिए लास्ट रेसिपी के लिए हम चलते हैं। यहाँ पे एक पैन ले लिया है। अब यहाँ पे मैंने एक चम्मच जीरा डाल दिया था, पिंच भर हींग डाल दिया था तेल देने के बाद और मिर्ची डाल दिया है। जितना स्पाइसनेस आप खाते हो उस अकॉर्डिंग आप ऐड कर लीजिएगा। थोड़ा टर्मरिक पाउडर और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे सोट पाउडर लिया है। आप चाहो तो सोट पाउडर के एवज में अदरक भी ले सकते हो। यहाँ पे गरम मसाला थोड़ा सा मैंने ऐड किया है, धनिया पाउडर ऐड किया है, जीरा पाउडर ऐड किया है और रेड चिली पाउडर ऐड किया है। अब इन सारे मसालों को अच्छे से बिना जलाए हुए भूनेंगे और और फिर भूनने के बाद इसमें हमने आलू मैश करके रखा था तो आलू हम यहाँ पे दे देंगे दोस्तों। आप चाहो तो इसमें हरी सब्ज़ियाँ भी ऐड कर सकते हो जो आपको पसंद है, लेकिन मैं सिंपल आलू के साथ इसे बना रही हूँ। अब यहाँ पे टेस्ट अकॉर्डिंग आप नमक ऐड कर दीजिएगा। यहाँ पे अगेन मैं चाट मसाला ऐड कर रही हूँ, आप चाहो तो आमचूर पाउडर भी ऐड कर दीजिएगा। बहुत ही सिंपल वे में है ये रेसिपी, लेकिन खाने में मार्केट से बेहतरीन है घर पे। और सिंपल इंग्रेडिएंट के साथ सिंपल तरीके से सिंपल वे में इसको बनाइएगा ना तो एक पीस आप इसका भी खाओगे तो पूरा पेट जो है आपका फुल हो जाएगा, यम्मी टम्मी खुश हो जाएगा। मन दिल जो है आपका आत्मा तृप्त हो जाएगा। खाने में बहुत ही टेस्टी है, बनाने में बहुत ही इजी है। इतना इजी है कि बार बार आप इसी रेसिपी को बनाओगे लंच बॉक्स घर में या फिर सफ़र में भी आप इसको बना सकते हो। ये हमारा ठंडा होने के लिए मैंने छोड़ दिया था और उसमें कोरिएंडर लीफ भी लास्ट में ऐड कर दीजिएगा। यहाँ पे एक बॉल मैंने ले लिया है, बड़ा वाला बर्तन, उसमें दो से डेढ़ कटोरी मैंने बेसन लिया है। या बेसन लेने के बाद टर्मरिक पाउडर, थोड़ा सा अजवाइन ले लिया है और थोड़ा रेड चिली पाउडर ले लिया है, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स ले लिया है और यहाँ पे नमक हमने स्टफिंग में भी डाला है, इसीलिए नमक आप केयरफुली डालिएगा। टेस्ट अकॉर्डिंग मैंने नमक डाल लिया है। इस स्लरी को ना तो ज़्यादा गाढ़ा करना है ना ज़्यादा पतला करना है, तो थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी डालेंगे और मैं हाथों की सहायता से इस जो घोल है स्लरी को रेडी कर रही हूँ। आप हैंड विस्कर की सहायता से भी इसको रेडी कर सकते हो और इसका टेक्सचर आप देख सकते हो, इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए वीडियो में। ये ना ज़्यादा पतला है ना ज़्यादा मोटा। मार्केट वाला लुक देना है तो इसमें थोड़ा सा मैंने वन फोर्थ करीब मैंने इसमें ब्रेकिंग सोडा जो होता है वो डाल दिया है। अगर आप घर में बना रहे हो फुल फैमिली फुल दोस्तों के लिए, बच्चों के लिए तो आप ब्रेकिंग सोडा मत इस्तेमाल कीजिएगा, लेकिन मैं मार्केट वाला लुक देने के लिए थोड़ा सा ब्रेकिंग सोडा ऐड कर ली हूँ। ब्रेड के पीसेस पे जो है मैंने ग्रीन ग्रीन स्पाइसी चटनी डाल दी है। अब आलू का जो मिक्सचर था वो हमने इसमें ऐड कर दिया है। दूसरा पीस भी उसमें डाल दिया है। अब इस तरह से बीच से हम कट कर लेंगे। इस तरह से आप इसको ना सैंडविच के तौर पे भी, आलू मसाला सैंडविच तौर पे भी खा सकते हो। थोड़ा सा बटर और घी में सेक लोगे दोस्तों तो बहुत टेस्टी लगेगा ये भी खाने में। लेकिन यहाँ पे घोल जो हमने रेडी किया था ना, उसमें जो ये हमारे ब्रेड के पीसेस हैं उनको डिप करके एक्सेस स्लरी को हटा लेंगे और कढ़ाई में ऑयल मैंने पहले ही गरम करके रखा था और इस तरह से हमने फ्राई कर लिया है। ये चटपटी आलू मसाला ब्रेड पकौड़ा आपका रेडी हो गया है। देखने में आप देख सकते हो एकदम मार्केट वाला लुक है दोस्तों। तो है ना एकदम ज़बरदस्त, अंदर से भी और बाहर से भी खाने में इतना स्वादिष्ट है दोस्तों। एकदम फूला फूला टेक्सचर है, एकदम मसालेदार है दोस्तों, खाने में आनंद आ जाएगा। और अभी ठंडी वगैरह है तो ये सब रेसिपी खाने में अच्छा ही लगता है। आप बाहर कितना भी खाओ, लेकिन घर में जो हम बनाते हैं उसको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग किसी भी चीज़ को मॉडिफाई करके उसको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बना के आनंद ले सकते हैं। और इसका कट करके मैं पीसेस दिखा दे रही हूँ दोस्तों। ये देखिए अंदर का टेक्सचर एकदम मार्केट वाला लुकिंग लग रहा है, यम्मी लग रहा है। तो आई होप कि आपको आज की पाँचों ब्रेड की रेसिपी अच्छी लगी होगी, क्योंकि मैंने बहुत ही सिंपल वे में बताया है, बहुत ही इजी तरीके से और एकदम स्वादिष्ट पौष्टिक गुणों से भरपूर है। पाँचों रेसिपी ज़रूर बनाइएगा, फुल फैमिली फुल दोस्तों के साथ घर पर खाइएगा या फिर लंच बॉक्स में, लेकिन कहीं भी खाइएगा, खाते खाते अपने इस प्यारे से दोस्त को ज़रूर याद कीजिएगा। Bye bye, take care.